कल देश भर में हुए विभिन्न राज्यों के उपचुनाव के परिणाम सामने आए, जिनमें तीन लोकसभा की सीटों के परिणाम सामने आए तो वहीं उनतीस विधानसभा सीटों के परिणाम सामने आए हैं। तीन लोकसभा की सीटों में खंडवा मध्य प्रदेश से भारतीय जनता पार्टी ने सफलता प्राप्त की है तो वहीं दादर नागर हवेली से शिवसेना ने पहली बार महाराष्ट्र से बाहर लोकसभा की सीट पर सफलता प्राप्त की है। तो वहीं मंडी हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी ने मंडी की सीट उपचुनाव में लोकसभा की सीट को भारतीय जनता पार्टी से छीन लिया है। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी ने आसाम में पाँच विधानसभा की सीटों पर सफलता प्राप्त की है तो वहीं मध्य प्रदेश, कर्नाटका और तेलंगाना में एक एक सीट पर उन्हें सफलता प्राप्त हुई है। और कांग्रेस पार्टी ने हिमाचल प्रदेश की चार विधानसभा सीटों पर भारी सफलता प्राप्त की है और वहीं राजस्थान में दो सीटों पर कांग्रेस पार्टी को तो वहीं कर्नाटका में एक सीट पर उन्हें सफलता प्राप्त हुई है। यह उपचुनाव हर लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है। इन चुनावों ने बहुत हद तक संकेत दे दिया है कि देश में आज जनता का जो मूड है वो किस तरह का है, आने वाले दिनों में हालात, राजनीतिक हालात देश में कैसे बनने वाले हैं, इसकी अच्छी खासी एक तस्वीर सामने आ चुकी है। जहाँ तीन लोकसभा की सीटों पर परिणाम सामने आए हैं, तीनों ही सीटों पर जो भारतीय जनता पार्टी का 2019 में जो मत प्रतिशत था, उसकी तुलना में इस बार भारतीय जनता पार्टी का मत प्रतिशत इन तीनों ही लोकसभा की सीटों खंडवा, मंडी और दादर नागर हवेली में सात से आठ प्रतिशत तक गिरा है, जो बहुत बड़ा संकेत दे रहा है और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है। जब नरेंद्र मोदी को गुजरात में मुख्यमंत्री बनाया गया था, उससे पहले केशुभाई पटेल गुजरात में भारतीय जनता पार्टी से मुख्यमंत्री हुआ करते थे। केशुभाई के मुख्यमंत्री होते हुए वहाँ पर दो सीटों पर उपचुनाव हुए थे, साबरकांठा और साबरमती में, और इन दोनों ही विधानसभा की सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को उस समय पराजय हुई थी, जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी के उस समय के शीर्ष नेतृत्व अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी ने निर्णय लिया था कि केशुभाई पटेल को मुख्यमंत्री पद से हटाकर नरेंद्र मोदी को गुजरात का मुख्यमंत्री बनाया जाए। फिर नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री बने, फिर उसके बाद लगातार उन्होंने वहाँ पर चुनाव दर चुनाव सफलता प्राप्त करते चले गए और फिर उसके बाद वो देश के प्रधानमंत्री तक बने। अगर उन दो क्षेत्रों में अगर उस समय साबरकांठा और साबरमती में नरेंद्र मोदी के मुख्यमंत्री बनने से पहले अगर उपचुनाव न होते और उन उपचुनावों में भाजपा को असफलता न मिलती तो फिर नरेंद्र मोदी आज देश के प्रधानमंत्री भी नहीं बन पाते। उन दो चुनावों में भाजपा की पराजय का ही कारण था कि भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने केशुभाई पटेल को मुख्यमंत्री पद से हटाकर नरेंद्र मोदी को गुजरात का मुख्यमंत्री बनाने का उस समय निर्णय लिया था। और ये जो उपचुनाव के परिणाम जो कल आए हैं, इसका जो असर देशव्यापी होगा, इससे भारतीय जनता पार्टी भली भांति अवगत है। और उपचुनाव का महत्व और उपचुनाव के परिणामों का जो महत्व है, उसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अधिक और कौन जान सकता है। आने वाले दिनों में कई राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं। आने वाले महीनों में जिनमें उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है, जिसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी में अभी से मंथन चल रहा है और इस बात को भाजपा के नेताओं के तौर की ओर से कहा जा रहा है कि 2024 में अगर फिर से नरेंद्र मोदी को देश का प्रधानमंत्री बनाना है तो योगी को इस बार उत्तर प्रदेश में सफलता दिलाना ही होगा। बहरहाल आज जो संकेत इन उपचुनाव में आए हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही चिंता का और संकट का विषय बना हुआ है।